दोस्तों, आज हम reliance power share price का कुछ letest news देने वाला हूं, जो कि आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले आपको एक लाइक कर देना है और सब्सक्राइब कर लेना है अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। अब यहाँ पर नीचे हम थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो देखिएगा आज का मार्केट तो क्लोज है, ठीक है, सोमवार का मार्केट स्टार्टिंग हुआ होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आप आज दिखा देता हूँ, जब फ्राइडे को मार्केट ओपन था तो यहाँ पर डेफिनेटली आप देख सकते हैं मार्केट में थोड़ा सा इंक्रीज पॉइंट देखने को मिला है। लेकिन अगर आप इसको कैलकुलेट करके देखोगे अगले पाँच दिन में तो यहाँ पर आपको नजर आएगा कि देखिए ग्राफ अगर देखोगे तो यहाँ पर देखिए कभी अपर तो कभी डाउन, कभी अपर तो कभी डाउन यहाँ पर नजर आ रहा है। तो इसका रीजन भी हम अगले वीडियो में आपको बताया था कि क्यों ऐसा बेसिकली हो रहा है, क्योंकि आप अगर अगले दस दिन से देखोगे या फिर दस दिन से ऊपर से ही हो रहा है देखोगे और थोड़ा सा नॉलेज लगाओगे तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको समझ में आएगा कि मार्केट का प्राइस जो है तेरह रुपया से सत्रह रुपया प्लस, ठीक है, इससे ज़्यादा या फिर तेरह रुपया से कम हो ही नहीं रहा है। आपको डेफिनेटली यहाँ पर पता होगा तेरह रुपया से फिर चौदह, पंद्रह, सोलह जा रहा है, सत्रह जा रहा है, फिर से मार्केट डाउन आ जा रहा है, फिर से डाउन आने के बाद फिर से तेजी देखने को मिल रहा है, फिर से डाउन आ रहा है। तो इसी तरह का जो है आ, चला आ रहा है कुछ दिनों से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने बताया था कि क्यों आ रहा है, ओके ना। तो आज हम आपको आ, बताएंगे कि सोमवार का मार्केट क्या होने वाला है, क्या सोमवार का फिर से डाउन होने वाला है और ये जो प्राइस है ये प्राइस फिर से डाउन सर्किट आने वाला है या फिर अपर सर्किट थोड़ा सा जाने वाला है। तो सोमवार का मार्केट बताने के लिए हम आपको थ्री डी ग्राफ दिखाने वाले हैं, वहां पर एनालाइज करके आपको अच्छे तरीके से दिखाऊंगा कि मार्केट अपर सर्किट जाएगा या फिर नहीं जाएगा सोमवार को। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, ग्राफ जो है ये अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए जो रेड कलर का है वो आ, सेलिंग का है और जो ग्रीन का देख रहे हो वो बाई का है, जो कि सीआर जब खरीदता है उसको बाय कहा जाता है। तो डेफिनेटली आपको ये तरीका हमने पहले भी समझाया था, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं मार्केट में जब लास्ट पोजीशन था ये शुक्रवार माने फ्राइडे का था, ठीक है, शुक्रवार का, और यहाँ पर ये एक एक धाप था, एक एक दिन का है, ओके। तो यहाँ पर फ्राइडे का अगर देखोगे तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको रेड कलर का जो ऑप्शन है वो ज़्यादा दिखाई देगा और वो ज़्यादा लंबा चौड़ाई दिखाई दे रहा है। तो क्या इसका मतलब क्या है? तो यहाँ पर देख सकते हैं जो सेलिंग है वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग आ रहा है rpower में, ज़्यादा ज़्यादातर सेलिंग ही हो रहा है, ठीक है। बाइंग जो है वो घटता जा रहा है, जिसके वजह से मार्केट में डाउन हो रहा है। अब यहाँ पर इसको छोड़िए, अब यहाँ पर देखिए ये ये अगर देखोगे तो यहाँ पर कुछ और भी नजर आएगा। ये देखिए सेलिंग का सबसे ज़्यादा हुआ है वो हुआ है करीब बारह बजकर आसपास में, ठीक है। तो तब जब हुआ था तो मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन होने लगा था, ठीक है। उसके बाद से फिर से थोड़ा सा यहाँ पर आपको सेलिंग का देख जाए, बाइंग का देख जाएगा, जो कि मार्केट शेयर खरीदता है। उसके बाद फिर से बड़ा बड़ा यहाँ पर सेलिंग देख जाएगा। जब मार्केट थोड़ा सा अपर जाता है, मतलब कि आप समझ लो यहाँ पर तेरह प्लस चल रहा है आज का मार्केट, हम अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करते हैं तब आपको पता चलेगा। एग्जाम्पल थ्रू यहाँ पर अगर आज का मार्केट तेरह रुपीस है तो ये जब बढ़ता है तेरह प्लस से चौदह हो जाता है या फिर आज का मार्केट चौदह प्लस हो जाता है, तब लोग क्या करता है, जो इंट्राडे में आता है, जो इंट्राडे वाला होता है वो क्या करता है, यहाँ पर उसको प्रॉफिट हो जाता है। आज का जो तेरह रुपया में लगा था और वो लास्ट पोजीशन में या फिर ये कह लो कि बारह बजे तक, एक बजे, दो बजे तक यहाँ पर फोर्टीन प्लस हो गया है, तो यहाँ पर क्या करता है, सेलिंग जो है वो लगातार बढ़ने लगता है, जिसके वजह से फिर से मार्केट डाउन पोजीशन में आ जाता है। अब जिसका प्रॉफिट हो गया है वो तो यहाँ पर से चल जाता है, लेकिन लास्ट पोजीशन पर या फिर ये कह लो कि जो डिलीवरी पे आता है वो क्या करता है, वो वेट करता है कि आज नहीं तो चलो कल प्रॉफिट होगा तो कल ले लेंगे, या फिर हम छः महीने तक, एक महीने तक हम होल्ड करते हैं और या जब भी प्रॉफिट होता है तब हम यहाँ पर सेल कर देंगे। लेकिन वहाँ पर क्या होता है, ये मार्केट आप देखोगे तो तेरह रुपीस मतलब जो डाउन पोजीशन का है और तेरह से अपर सर्किट में कितना सत्रह, सत्रह या अठारह धर लो, इससे ऊपर या फिर तेरह से नीचे नहीं आ रहा है, जिसके वजह से जो लॉन्ग इन्वेस्टर है उसको काफ़ी परेशानी हो रहा है कि ये मार्केट कब अपर सर्किट में जाएगा, वो कब हमें प्रॉफिट देगा अच्छा खासा। तो जो प्रॉब्लम अभी फेस किया जा रहा है वो इस तरह से ज़्यादा प्रॉब्लम इसी वजह से हो रहा है कि सेलिंग ज़्यादा हो रहा है और बाइंग जो है वो कम हो रहा है। आप शुरुआती तौर पे देखोगे कभी-कभी आज का दिन एक एक दिन में कभी-कभी देखोगे एक एक दिन सुबह में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा परफॉर्मेंस मतलब अच्छा खासा अपर सर के तेजी नजर आ जाएगा, जिसके वजह क्या है, सुबह सुबह कोई क्या करता है कि अभी चलो तेरह प्लस हुआ है या फिर मार्केट दस दिन से या फिर पाँच दिन से डाउन चल रहा है, तो अभी क्या है, हम इंटरडे वाला क्या करता है, जब मार्केट ओपन होता है तभी से वो शेयर खरीद लेता है, ठीक है, या फिर मार्केट क्लोज होने के बाद खरीद लेता है। खरीद लेने के बाद यहाँ पर शुरुआती तौर पे देखोगे मार्केट काफी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, काफी अपर सर्किट जा रहा है और तेजी यहाँ पर अच्छा खासा दिखाई पड़ रहा है। लेकिन मिडिल पॉइंट जब बारह बज रहा है, बारह बजे या फिर साढ़े बारह बजे, तो तब क्या होता है, मार्केट फिर से डाउन पोजीशन में आने लगता है। उसका वजह आप यहाँ पर डेफिनेटली देख सकते हो मार्केट में काफी ज्यादा सेलिंग होने लगता है। जब प्रॉफिट होने लगता है, मतलब आज तेरह पे ओपन हुआ है और मिडिल पॉइंट में मतलब बारह बजे तक ये फोर्टीन प्लस हो गया है, तो इंटरडे वाला क्या करता है, यहाँ पर सेलिंग करने लगता है और वो अपना प्रॉफिट निकाल लेता है, जिसके वजह से मार्केट डाउन हो जाता है और जिसके वजह से मार्केट तेरह रुपया से सत्रह, सत्रह रुपया से तेरह, सोलह, पंद्रह, इसी तरह से यहीं पर घूम फिर के आ, कभी यहाँ पर तो कभी डाउन होता जाता है, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा मैटर हो गया है अभी देखोगे तो। लेकिन आ, जो आशा था लोगों को कि दिवाली तक पच्चीस तीस चला जाएगा, लेकिन इसी वजह से थोड़ा इफेक्टेड हो गया है और जो कि यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है कि सेलिंग ज़्यादा होने की वजह से मार्केट में तेजी जो है देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं सोमवार का। सोमवार को आपको मार्केट में थोड़ा तेजी देखने को मिलेगा, लेकिन फिर से जैसे हो रहा है सेलिंग, वो 12 बजे के बाद सेलिंग फिर से मार्केट डाउन आने के चांसेस ज़्यादा बना हुआ है। और लास्ट पोजीशन में आपको थोड़ा सा इंक्रीज पॉइंट देखने को मिलेगा, थोड़ा सा इंक्रीज पॉइंट देखने को मिलेगा, ठीक है।